Welcome back to Yippi Gaming guys ये देखो आज हम करने वाले हैं दुनिया का सबसे खतरनाक चैलेंज गाइस ये देखो भाई आज तो हम अपनी व्हीकल को इसके ऊपर क्लाइंब करवाएंगे। देख रहे हैं SHINCHAN यहाँ पर कितनी बड़ी वाली रोड आ गई है।
फ्रैंकलिन भैया लेकिन मेरे को समझ नहीं आ रहा कि आज वाले चैलेंज में हम लोगों को एग्जैक्टली करना क्या है। क्लाइंब करना है मतलब करना क्या है? ये रोड तो आसमान में जा रही है।
अरे SHINCHAN देखिए यहाँ पर ना बहुत सारे पॉइंट्स है, वन से स्टार्ट होता है और गाइस ये पॉइंट सीधा जाएगा ऊपर फिफ्टीन पॉइंट्स तक।
अरे भाई साहब पंद्रह पॉइंट्स। अरे लेकिन फ्रैंकलिन भैया हम लोगों को पॉइंट्स कैसे मिलेंगे? गाड़ी चलानी है क्या इस रोड पे?
अरे हाँ, जो जितनी ऊपर अपनी गाड़ी लेकर जाएगा वही जीतेगा इस वाले चैलेंज को।
अरे भाई साहब मैं भी समझ गया, जितनी ऊपर हम गाड़ी लेके जाएंगे उतने ही ज्यादा पॉइंट मिलेंगे।
गाइस आज वाला चैलेंज तो सही में यार दुनिया का सबसे खतरनाक चैलेंज होने वाला है, इसलिए गाइस आप लोग जाओ फटाफट से वीडियो को लाइक करो, चैनल को भी सब्सक्राइब करो और गाइस यार भूलना मत वीडियो को पूरा देखना।
हाँ गाइस, क्योंकि इस टाइप का चैलेंज आज से पहले हम लोगों ने कभी भी ट्राई नहीं किया है, क्योंकि आज से पहले हम लोग नॉर्मल parkour challenge करते थे, लेकिन आज करेंगे रोड वाला चैलेंज जिसमें हमें अपनी गाड़ियों को टेस्ट करना है क्लाइंब करवा के।
हाँ गाइस आज तो हम क्लाइंब करेंगे। चलो गाइस फटाफट से इस वाले चैलेंज को मैं ही स्टार्ट कर देता हूँ और गाइस मैं तो आज लेकर जाऊंगा अपनी ग्रीन वाली बाइक।
और आप भाई मेरे ख्याल से इसमें अलग अलग व्हीकल्स की टेस्टिंग भी हो पाएगी।
अरे हाँ चलो गाइस देखते हैं क्या ये बाइक इस वाले रोड को क्लाइंब कर पाती है कि नहीं।
अरे फ्रैंकलिन भैया देखते हैं कि ये कितना क्लाइंब करती है।
ओ भाई वन पॉइंट हो गए, टू पॉइंट हो गए, थ्री पॉइंट्स हो गए। ओ भाई अभी तक तो मैं बहुत ही अच्छा कर रहा हूँ। फोर पॉइंट्स हो गए। वेट ये तो रुकना स्टार्ट हो गई।
और आप भाई साहब पांच पॉइंट भी बना लिए तूने।
छह भी हो गए। नहीं अरे नहीं, अरे भाई ये तो गिर गई।
अरे फ्रैंकलिन भैया आज ज्यादा ऊंचाई पे चले गए थे। और आप भाई साहब सही बात है यार, बाइक इतनी ज्यादा खड़ी चढ़ाई नहीं चढ़ पाती।
ओ भाई ये क्या हो गया गाइस, मैं तो एकदम से नीचे गिर गया। गाइस मेरे तो सिर्फ फाइव पॉइंट्स हो पाए।
अरे फ्रैंकलिन भैया फाइव पॉइंट्स भी कम नहीं होते। और आप भाई साहब टोटल कितने पॉइंट्स है क्लुए?
फिफ्टीन पॉइंट्स है। वो भाई आज तो सही में मजा आने वाला है। SHINCHAN तू चले जा फटाफट से।
ठीक है फ्रैंकलिन भैया मैं जाता हूँ, पूरे पंद्रह पॉइंट लेके आऊंगा। लेट्स गो गाइस, फटाफट से चलते हैं और चैलेंज करते हैं। फ्रैंकलिन भैया ने टोटल फाइव पॉइंट्स इकट्ठे किए हैं, मेरे ख्याल से मैं दस तो कर ही लूंगा। क्यों फ्रैंकलिन भैया?
अरे दस नहीं हो पाएंगे भाई, जैसे जैसे हम आगे जा रहे हैं ना वैसे वैसे रोड सीधी हो जा रही है, मतलब नाइन्टी डिग्रीज की तरफ जा रही है।
ठीक है फ्रैंकलिन भैया समझ गया। और 90 डिग्रीज पे कोई भी गाड़ी नहीं चल पाती है मेरे को पता है। चलो गाइस फटाफट से इस ब्लू वाली बाइक पे बैठ जाता हूँ।
चलो गाइस फिलहाल के लिए SHINCHAN अपनी बाइक पर बैठ गया, अब देखते हैं ये कितने पॉइंट्स ले पाता है।
अरे फ्रैंकलिन भैया बहुत सारे पॉइंट ले पाऊंगा, देख लेना। चलो गाइस दो पॉइंट हो गए, तीन पॉइंट हो गए, पांच पॉइंट, एक सेकंड ये चार पॉइंट है ना?
अरे हाँ भाई फोर पॉइंट्स हो गए, फाइव पॉइंट्स हो गए, इसने तो फाइव को भी क्रॉस कर दिया, सिक्स पॉइंट्स हो गए।
अरे फ्रैंकलिन भैया सिक्स पॉइंट हो गए। अरे नहीं, अरे यार ये गाड़ी बेकार है। और आप भाई साहब गाड़ी नहीं वो बाइक है। अरे जो भी है यार, ये थोड़ी सी और आगे चली जाती तो दस पॉइंट बन जाते।
ओ भाई तेरे तो सिक्स ही पॉइंट्स हुए। चलो गाइस SHINCHAN ने तो मेरे को पिछाड़ दिया।
अरे हाँ वैसे बात तो सही है, मैंने आपको पीछे कर दिया। और अब भाई साहब अब मैं SHINCHAN को पीछे करूंगा। ठीक है ठीक है देखते हैं। तो चलो गाइस और फाइनली हमारा SHINCHAN हमारे पास वापस आ चुका है और अब मेरी बारी है SHINCHAN को पिछाड़ने की, क्योंकि देखो SHINCHAN ने कलुए को पिछाड़ा, टोटल सिक्स पॉइंट इकट्ठे किए, अब मेरे को सेवन पॉइंट करने हैं।
अरे भाई साहब चौप, ये जितना आसान दिखता है उतना है नहीं। ये वाला चैलेंज सही में दुनिया का सबसे मुश्किल चैलेंज है।
और आप भाई साहब कलुए अगर मैंने पंद्रह पॉइंट इसी बाइक से ले लिए तो तू क्या करेगा?
अरे कुछ नहीं होंगे तेरे पंद्रह पॉइंट्स। लो भाई फोर पॉइंट्स ही हुए इसके तो।
अरे भाई साहब ये क्या हुआ? अरे ये तो बड़ी जल्दी लुढ़क गया।
अरे भाई कैसा लग रहा है भाई, बाइक चला रहा था तू तो मज़े से।
अरे भाई साहब बाइक में डिफेक्ट था, बाइक में हाँ हंड्रेड परसेंट बाइक ही खराब थी।
अरे बाइक नहीं खराब थी भाई, उसको चलाने वाला बेकार था।
हाँ फ्रैंकलिन भैया ये तो सही बोला। अरे भाई साहब नहीं मेरे को नई बाइक दो। अरे चल चल अब हम लोग सेकंड राउंड करेंगे। फ्रैंकलिन भैया सेकंड राउंड स्टार्ट करें क्या?
अरे हाँ SHINChan तू जीता है तो तू ही स्टार्ट कर दे।
अरे भाई साहब नहीं मैं स्टार्ट करूंगा। अरे चल निकल, मैं जाऊंगा सबसे पहले। लेट्स गो गाइस, फाइनली मेरी बारी आ चुकी है, क्योंकि देखो फर्स्ट वाले राउंड को मैंने जीता था वो भी सिक्स पॉइंट्स के साथ में। अब सेकंड वाले राउंड को भी मैं जीतूंगा कितने पॉइंट्स के साथ में चॉप? और भाई साहब जीरो पॉइंट के साथ में।
अरे हाँ भाई इस वाले राउंड में तो तू हारेगा, देख लियो SHINChan.
अरे फ्रैंकलिन भैया दस पॉइंट तो आसानी से बना लूंगा। चलो गाइज एक कार ले लेते हैं, मेरे ख्याल से ग्रीन वाली कार मस्त लग रही है।
ओ भाई साहब SHINChan तू देख रहा है सेकंड वाले राउंड में तो हमें बहुत सारी छोटी छोटी गाड़ियां मिल गई।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, और गाड़ियों में थोड़ी सी ज्यादा पावर होती है, तो मैं किसी भी तरीके से दस पॉइंट बना ही लूंगा।
वेट भाई तो यार स्टार्टिंग में ही टकरा गया।
अरे भाई साहब सही बात है, अब देखियो तेरे से जीरो पॉइंट ही बनेंगे। अरे शांत रह, मैं तो यार जीरो से बहुत आगे निकल गया हूँ। कितने बने, कितने कितने?
अरे छह हो गए। वेट ये तो यार सीधा ऊपर जा रहा, सेवन पॉइंट्स हो गए।
अरे अरे हो जाएंगे सेवन पॉइंट। अरे अरे यार आसमान में मेरी गाड़ी उड़ने लग गई थी।
ओ भाई तू तो सीधा नीचे गिर गया। गाइस इसके सेवन पॉइंट्स हुए सिर्फ।
अरे भाई साहब सही बात है। अरे यार मेरे को लगा था दस पॉइंट तो बन ही जाएंगे, लेकिन कोई बात नहीं, ये फिर भी हाईएस्ट पॉइंट है अभी तक के।
चलो गाइस SHINChan आ गया, अब मैं अपना जलवा दिखाता हूँ।
तो चलो गाइस यार फाइनली अब मैं ही चला जाता हूँ फटाफट से भाग के, इससे पहले कलुआ जाए।
अरे रुक जा चौप भाई, मेरी बारी, ऐसे मत कर गाइस, ये हमेशा मेरी बारी काट देता है।
अरे हाँ पॉइंट वाइज जा रहे हैं ना, जिसके जितने पॉइंट हुए थे उसी हिसाब से। अरे कोई पॉइंट वाइज नहीं जाएगा। ये देखो मैं जा रहा हूँ छह पॉइंट पे, सात पॉइंट पे हो गए, और अब भाई साहब मैंने SHINChan को पछाड़ दिया।
अरे आठ भी क्रॉस कर दिया क्या इसने?
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, अरे भाई साहब नहीं अब तो नीचे गिर गया।
अरे गाइस गया गया, अरे हटो हटो सारे हट जाओ भाई, इसकी गाड़ी आ रही तेजी से।
अरे भाई साहब रुक जा रुक जा गाड़ी रुक जा।
ओ my God इसके तो सबसे ज्यादा पॉइंट्स हो गए।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये क्या कर दिया इसने, एकदम से चमत्कार कैसे हो गया?
ओ भाई चौप यार तूने तो सही में आज कमाल कर दिया। गाइस इसके एट पॉइंट्स हो गए।
Thank you thank you guys thank you. अब इतनी भी तारीफ मत करो, चल निकाल, तेरी तारीफ कौन ही करता है।
अरे रुक जा भाई, तू तो बहुत ही ज्यादा बन रहा है ना, अभी हराता हूँ तेरे को भाई, तेरी बोलती बंद कर दूंगा। तो चलो गाइस फाइनली मेरी बारी आई गई और गाइस इन दोनों के ज्यादा पॉइंट्स हुए नहीं, एक के एट पॉइंट्स हुए और एक के तो पता ही नहीं कितने पॉइंट्स हुए। अरे SHINChan तेरे कितने पॉइंट्स हुए थे?
फ्रैंकलिन भैया मेरे सात पॉइंट हुए थे, याद रखो।
अच्छा मैं भूल गया था, पता नहीं गाइस। चलो मैं तो जा रहा हूँ भाई पीली वाली गाड़ी लेकर, और गाइस ये गाड़ी तो सही में यार बहुत ही ज्यादा छोटी है। आज तो भाई इस वाली गाड़ी से मैं बहुत सारे पॉइंट्स ले लूंगा।
फ्रैंकलिन भैया आठ पॉइंट्स, यानी कि चॉप के जो पॉइंट्स है वो अब तक के सबसे हाईएस्ट है।
अरे नौ हो गया भाई, ध्यान से देखो। ओ भाई दस, अरे नहीं दस को मैं क्रॉस नहीं कर पाया।
फ्रैंकलिन भैया इसका मतलब है कि दस पॉइंट हुए नहीं, और आप हजार कलुआ गिर गया ऊपर से।
अरे भाई ये क्या हो गया भाई, दरवाजा ही खुल गया गाड़ी का। ओ my God चलो गाइस मेरे अब तक के सबसे हाईएस्ट पॉइंट हो गए।
फ्रैंकलिन भैया कितने हुए थे, नौ हुए थे या फिर आठ हुए थे?
अरे दस नहीं हुए थे, मतलब नौ हुए थे।
अरे हाँ यार सही बात है, दस को टच नहीं कर पाया था, इसका मतलब नौ मिलेंगे तेरे को। अरे यार सेकंड वाला राउंड ये जीत गए।
अरे मजा आ गया, हुर्रे गाइस तुम्हारे भाई ने तो सही में कमाल कर दिया। चलो गाइस अब फटाफट से थर्ड वाले राउंड की तरफ चलते हैं।
फ्रैंकलिन भैया थर्ड वाले राउंड की कार्स को तो देख लो, ओ my God ये तो वही खतरनाक गाड़ियां है ना जिसमें बहुत खतरनाक वाले रॉकेट बूस्टर्स होते हैं।
ओ भाई साहब SHINChan ये तो अंतरिक्ष में जाने के लिए होती है भाई, इससे तो एक ही बार में भाई फिफ्टीन पॉइंट्स आ जाएंगे।
फ्रैंकलिन भैया एक बार इसका पीछे का इंटीरियर वगैरह तो दिखा दो, इंटीरियर नहीं एक्सटीरियर दिखा दो, बाहर का हिस्सा कैसा दिखता है वो दिखा दो।
गाइस देखो देखो देखो, इसके पीछे ना बड़े वाले रॉकेट बूस्टर्स लगे रहते हैं, जिससे हम भाई बहुत ही ज्यादा स्पीड से आगे जा सकते हैं।
और भाई साहब बात तो सही है। और इसके टायर्स यानी कि व्हील्स भी काफी बड़े होते हैं और पीछे साइड में एक नहीं दो नहीं तीन नहीं टोटल चार चार पहिए होते हैं, बहुत बड़े बड़े साइज के।
अरे हाँ गाइस ये देखो, ये तो डबल पहिए हैं, मतलब डबल टायर्स लगा रखा है पीछे। ओ माय गॉड, ये तो बहुत ही अमेजिंग लग रहा है। चलो गाइस मैं तो जा रहा हूँ फटाफट से एक गाड़ी सेलेक्ट करने। वो भाई कौन सी लूँ कौन सी लूँ, भाई ये नीली वाली सही लग रही है।
फ्रैंकलिन भैया कुछ भी ले जाओ यार, तीनों एक ही मॉडल है। और भाई साहब मैं ये सोच रहा हूँ कि ये गाड़ी कितनी दूर जाएगी।
अरे बहुत ही ज्यादा दूर जाएगी भाई, आज तो मैं अनंत से भी ऊपर जाऊंगा। चलो गाइस अब फटाफट से इसको लेकर चलते। ओ भाई इसके टायर्स मेरे को बहुत ज्यादा कमाल के लग रहे हैं। चलो गाइस फटाफट से इसके रॉकेट बूस्टर्स ऑन करते हैं। Three two one let's go.
अरे फ्रैंकलिन भैया क्या बात है। और भाई साहब ये क्या कर दिया इसने?
अरे कितने पॉइंट्स हुए? ग्यारह ग्यारह। अरे नहीं यार बस ग्यारह।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये ये कहाँ अटक गए?
अरे नहीं भाई अब तो मैं तेजी से नीचे गिर रहा हूँ।
और भाई साहब पैराशूट खोलेगा या फिर गाड़ी के साथ गिरेगा?
अरे नहीं, अरे भाई हटो हटो तुम दोनों हट जाओ। ओ भाई साहब मेरे तो सही में यार कमाल के पॉइंट्स हो गए।
और आप भाई साहब बात तो सही है, तेरे ग्यारह यानी कि इलेवन पॉइंट्स हो गए। अरे फ्रैंकलिन भैया ग्यारह पॉइंट, वो भी इतनी मस्त वाली गाड़ी से, मैं तो टोटल पंद्रह बनाऊंगा।
चलो गाइस वो तो वक्त ही बताएगा। गाइस अभी तक के सबसे हाईएस्ट पॉइंट तुम्हारे भाई के ही हैं।
ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया आपके है ना अभी वो रिकॉर्ड मैं तोड़ने वाला हूँ। और भाई साहब क्या पता मैं सबके रिकॉर्ड तोड़ दूं।
चलो गाइस देखते हैं ये दोनों क्या कर पाते हैं।
तो चलो गाइस फाइनली हमारे फ्रैंकलिन भैया हमारे पास वापस आ चुका है। अरे यार तू क्यों धक्का दे रहा है? और भाई साहब क्योंकि मुझे जाना है। अरे यार चले जा चले जा भाई, मेरे को पूरा यकीन है कि तू हार के आएगा। फ्रैंकलिन भैया के ग्यारह पॉइंट को तू ब्रेक करके दिखा, उनके रिकॉर्ड को सही में ब्रेक तू कर नहीं पाएगा। और भाई साहब जरूर करूंगा।
हारेगा भाई हारेगा, आज तुम्हारा चॉप द पिंकी हारेगा। चलो गाइस देखते हैं आज हमारे चॉप द पिंकी के कितने पॉइंट्स होते हैं। वो भाई गाड़ी तो बिल्कुल अच्छे से ले जा रहा है।
और भाई साहब ग्यारह पॉइंट ग्यारह पॉइंट, इन लोगों को लग रहा है कि मैं ग्यारह पॉइंट ब्रेक नहीं कर सकता, ये हो गया। अरे अरे तेरह पॉइंट होता, अरे थर्टीन पॉइंट नहीं हो पाया।
अरे भाई इसने तो बारह करके दिखा दिया।
फ्रैंकलिन भैया वैसे बात तो सही है कि यार दम है हमारे चॉप में।
और गाइस देखो नीचे गिरते इसके बारह बज गया। ओ माय गॉड चॉप तेरे को कैसा लग रहा है?
अरे भाई साहब नीचे तो मैं गिर गया, लेकिन यार मैंने तेरे रिकॉर्ड को ब्रेक कर दिया, इस चीज की ज्यादा खुशी है। ओ माय गॉड, बल्ले बल्ले शावा शावा।
अरे कोई दिक्कत नहीं गाइस, अगले राउंड में तुम्हारा भाई बिल्कुल मतलब पंद्रह पॉइंट्स ही कर देगा कंप्लीट, उससे ज्यादा भी कर सकता है।
ठीक है फ्रैंकलिन भैया देखते हैं कि अगले राउंड में होता क्या है। और आप भाई साहब चलो यार मैं चलता हूँ SHINCHAN की गेम को देखने के लिए। तो चलो गाइस लेट्स गो, अब मैं करने वाला हूँ चैलेंज विद 15 पॉइंट्स। और भाई साहब 15 पॉइंट के साथ चैलेंज करेगा। अरे हाँ यार 15 पॉइंट अभी घर लेके आऊंगा, देख लेना।
पंद्रह पॉइंट्स तो गाइस अभी तक किसी के नहीं हुए। चलो गाइस देखते हैं आज हमारा SHINCHAN क्या कर पाता है। ओ भाई अभी तक तो इसके भाई दस पॉइंट भी नहीं हुए।
अरे भाई साहब सपने देखेगा। अरे ये लो यार 15 पॉइंट,
पंद्रह पॉइंट नहीं भाई ये ये तो सही में चमत्कार हो गया।
अरे भाई साहब इस वाली गाड़ी ने 15 पॉइंट क्रॉस कर दिया। अरे मैंने बोला था यार मैं यार सही में जीनियस हूँ, मैंने कमाल कर दिया गाइस। अरे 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 ये क्या हो गया?
ओ माय गॉड ये जो बोलता है वो करके दिखाता है।
और भाई साहब पंद्रह पॉइंट, मेरे को यार अभी भी यकीन नहीं हो रहा। अरे गाइस ये बैट मोबाइल है, यानी कि बैटमैन की कार है, इसको ऐसी वैसी गाड़ी मत समझना गाइस, मैंने बोला था ना इसके टायर्स कितने बड़े हैं, इसमें बहुत खतरनाक वाले रॉकेट बूस्टर। देखो देखो अभी भी बूस्टर चल रहा है।
ओ भाई सही बात है गाइस, इसने तो सही में कमाल कर दिया गाइस, इसके तो 15 पॉइंट्स हो गए।
अरे अब देखना ये है कि मैं जो थर्ड वाला राउंड करूंगा, यानी कि थर्ड नहीं, थर्ड तो हो चुका है मेरे ख्याल से, फोर्थ राउंड करूंगा ना।
अरे हाँ भाई फोर्थ वाले में चलो गाइस देखते हैं आज हमारा SHINCHAN कितने पॉइंट्स ले पाता है। भाई इसने तो मैक्सिमम क्रॉस कर ही दिया, भाई गेम का क्या ही फायदा।
अरे फ्रैंकलिन भैया गेम का ही तो फायदा है, अभी व्हीकल्स टेस्ट होनी बाकी है। देखते हैं कि ये जो छह पहिए वाली व्हीकल है इसमें कितना दम है। अरे भाई साहब छह पहिए हैं, दम तो लग रहा है, लेकिन बूस्टर तो है ही नहीं उतने खतरनाक।
अरे हाँ भाई इसमें बूस्टर्स वगैरह ही नहीं है। चलो गाइस देखते हैं भाई ये कितने पॉइंट्स बना पाता है इस छह पहिए वाली गाड़ी से।
अरे फ्रैंकलिन भैया जा रही जा रही स्पीड में जा रही है।
वेट भाई इससे भी इसने 12 पॉइंट्स क्रॉस कर दिए।
अरे यार जाना ऊपर जा। अरे यार मेरे ख्याल से ये बहुत भारी है फ्रैंकलिन भैया, छह छह पहिए होने की वजह से और साथ में गाड़ी की लंबाई ज्यादा होने की वजह से मैं नीचे गिरा।
ओ my God, पर यार तूने बहुत ही अच्छा कमाल करा है भाई, तेरे भाई 12 पॉइंट्स हो गए।
अरे हाँ यार 12 पॉइंट तो इस वाली गाड़ी से तूने बना लिए। अरे देखना अब ये है कि क्या आप दोनों 12 पॉइंट को क्रॉस कर पाते हो या फिर नहीं।
अरे भाई 12 पॉइंट्स तो मैं इजीली क्रॉस कर दूंगा। चलो गाइस अब फटाफट से गाड़ी लेते हैं और चलते चैलेंज करने, मतलब फोर्थ वाला राउंड करने।
अरे भाई साहब तू नहीं कलुए, तेरे से पहले मैं ट्राई करना चाहता हूँ, प्लीज यार मेरे को जाने दे।
अरे चौप तू हमेशा ऐसे ही करता, चल भाई चले जा।
अरे भाई साहब रेड कलर में क्या ही गाड़ी लग रही है भाई। गाइस कलर देख रहे हो कितना प्यारा कलर है, रेड कलर में ये गाड़ी चमक रही है यार, दूर से ही हाईलाइट हो रही है।
भाई ये वाइब्रेंट कलर है गाइस, वो भाई सही बात है, मजा तो बहुत आ रहा है। चलो गाइस देखते हैं कितने पॉइंट्स ले पाता है।
भाई साहब यार देखो SHINCHAN ने टोटल 12 पॉइंट्स लिए थे, मुझे 12 पॉइंट्स को क्रॉस करके दिखाना ही पड़ेगा। अरे अरे हो जा हो जा हो जा, हो गया हो गया।
भाई 12 पॉइंट्स क्रॉस हो गए, क्रॉस हो गए, 13 नहीं हो पाएंगे।
अरे भाई साहब हो जाएगा। अरे नहीं
ओ भाई 13 होते होते रह गए।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये थोड़ा सा ऊपर तो गया था, मतलब मेरे से तो ऊपर गया था, लेकिन फिर भी कंसिडर किया नहीं जाएगा तेरा पॉइंट।
अरे हाँ भाई क्योंकि तूने 13 को क्रॉस नहीं करा भाई, तू 12 पे ही स्टक हो गया था।
अरे भाई साहब सही बात है यार। अरे भाई साहब बारह पॉइंट से ज्यादा बना नहीं पाया मैं तो।
चल यार चॉप द पिंकी हमारे पास आ जा।
अरे ठीक है ठीक है अभी आता हूँ।
चलो गाइज इन दोनों के तो भाई 12 12 पॉइंट्स हो गए। अब मैं भी चलता हूँ इस वाली ट्रक को लेकर। भाई ये जो मौसा ट्रक है ना भाई, इसके छः छः पहिए हैं। और गाइज मेरे को ऐसा लगता है कि भाई आज तो मैं बहुत सारे पॉइंट्स लेकर ही आऊंगा।
फ्रैंकलिन भैया देखो वैसे तो ये चैलेंज थोड़ा सा डिफिकल्ट है, मतलब इस वाली गाड़ी से स्पेशली ये थोड़ा सा मुश्किल है, हम 15 पॉइंट्स इजीली स्कोर नहीं कर पा रहे हैं।
अरे तुम दोनों नहीं कर पा रहे ना क्योंकि तुम दोनों घोंचू हो भाई। मैं ना बहुत सारे पॉइंट्स ले सकता हूँ। देखना गाइज अभी देखना मेरा चमत्कार देखना।
और आप भाई साहब कहाँ जा रहे हैं कलुआ? बारह तेरह, ओ my God ये चौदह पे चला गया।
चौदह चौदह, ओ भाई चौदह भी क्रॉस हो ही गया।
अरे भाई साहब फोर्टीन पॉइंट्स बना लिए कलुए ने।
अरे बाप रे भाई दरवाजा खुल गया। चलो गाइस फटाफट से पैराशूट खोलते हैं, मेरे को नीचे नहीं गिरना। ओ भाई पैराशूट मैंने सही टाइम पे खोल लिया SHINCHAN.
अरे ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया आपके कितने पॉइंट्स हुए? फोर्टीन पॉइंट्स ना?
अरे हाँ भाई मैंने 14 पॉइंट्स कर दिया, अगर मैं 15 कर देता तो भाई मेरा भी कमाल हो जाता।
अरे ठीक है ठीक है यार, आप कमाल तो करते ही हो फ्रैंकलिन भैया, ये तो हमें पता ही था। लेकिन देखो अभी इससे पहले वाला राउंड जो मैंने किया ना पंद्रह पॉइंट के साथ, वो वाला राउंड कोई भी मैच नहीं कर सकता।
अरे रुक जा SHINCHAN, तू बहुत ज्यादा बोल रहा है। अभी देखना गाइस मैं सारे पॉइंट्स यूं मैच कर देता हूँ और भाई सबसे ज्यादा दूर जाकर दिखाता हूँ। भाई मैं ले जाऊंगा इस बार ये नुकीली ट्रक।
अरे भाई साहब नुकीली ट्रक है, देखने में तो लगती है काफी ज्यादा रफ एंड टफ। अरे मेरे ख्याल से तो ये बर्फ तोड़ने के लिए बनाई जाती है।
अरे हाँ भाई ये हर जगह भाई घुस जाती होगी। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट से इस गाड़ी को ठोक कर देखते हैं।
अरे भाई साहब ये लो, एक ही सेकंड में दुनिया की सबसे फास्टेस्ट गाड़ी को उड़ा दिया इसने।
चलो गाइस अब चलते हैं हम भी उड़ने। भाई हम जाएंगे अनंत से भी आगे। गाइस इसको हम लगाएंगे बूस्ट। ओ my God इसमें हमने बूस्ट भर दिया और गाइस ये ट्रक बेकाबू हो गई।
अरे फ्रैंकलिन भैया एक सेकंड, आप तो बहुत ज्यादा ऊपर चले गए।
ओ भाई मैंने तो भाई चैलेंज ही कंप्लीट कर दिया। गाइस ये जो मैं जाकर रहा हूँ।
अरे फ्रैंकलिन भैया अंतरिक्ष में ना चले जाओ। अरे भाई साहब कलुआ सही टाइम पे कूद गया।
ओ भाई साहब SHINCHAN तूने देखा मेरे 15 पॉइंट्स हो गए।
फ्रैंकलिन भैया 15 तो छोड़ो, अगर वहां पे 20 पॉइंट्स होते तो वो भी आप पूरा कर लेते।
अरे हाँ गाइस मैं ना 15 से भी बहुत ज्यादा ऊंचाई पर गया था। चलो गाइस मैंने तो आज यार सही में कमाल कर दिया, तुम्हारा भाई है ही कमाल का।
ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया, अब एक काम करते हैं। देखो आपने बेंचमार्क सेट कर दिया है, यानी कि 15 पॉइंट्स तो बन रहे हैं इस वाली गाड़ी से, लेकिन अब हम ये देखते हैं कि कौन 15 पॉइंट्स बनाने के बाद आसमान में ज्यादा ऊंचाई तक जा सकता है।
अरे मैं बहुत ज्यादा दूर गया हूँ। चलो गाइस इन दोनों का परफॉर्मेंस देखते हैं, ये दोनों आज कुछ नहीं कर पाएंगे मेरे को ऐसा ही लगता है।
अरे भाई साहब मैं तो बहुत ज्यादा ऊंचाई पे जाऊंगा। अरे उससे ज्यादा ऊपर मैं जाऊंगा। चलो गाइस मैं चलता हूं फटाफट से। नहीं यार मैं जाऊंगा।
अरे यार दोनों जाओ जल्दी जाओ बस।
अरे भाई साहब मैं ही जाऊंगा। अरे यार ये हर बार ऐसी करता है चौप का बच्चा। तो चलो गाइस फाइनली अब मैं जा रहा हूँ। अरे जा यार, तेरे को जाना है तो फटाफट से जा। अरे भाई साहब मैं ही जाऊंगा, हट जा SHINCHAN. अरे तो ये जा तो रहा है फ्रैंकलिन भैया, फिर भी देखो मेरे से मजे ले रहा है।
अरे जाना यार बकवास मत कर यार चॉप द पिंकी, वरना मैं तेरे को चैलेंज ही करने नहीं दूंगा।
अरे भाई साहब मेरे को कोई नहीं रोक सकता। ये देखो मैं पिंक वाली ट्रक में बैठ चुका हूँ, नुकीली ट्रक है, बहुत ऊंचाई तक जाएगी।
चलो गाइस देखते हैं आज हमारा चॉप द पिंकी कितनी ज्यादा ऊंचाई पर जा पाता है।
अरे भाई साहब बहुत ऊंचा, बहुत ज्यादा ऊंचा। अरे पता चले इससे पंद्रह पॉइंट्स भी क्रॉस ना हो पाए।
अरे भाई तो अंदर ही फंस गया। गाइस इसकी गाड़ी देखो पीछे जा रही है आगे जा रही है, पता नहीं। ओ माय गॉड 15 पॉइंट्स तो हो गए पर ये ज्यादा ऊंचाई पर गया नहीं।
अरे भाई साहब ये क्या हो गया? अरे क्योंकि यार तूने ढंग से ना ड्राइव किया ना गाड़ी को सीधा रखा, पता नहीं क्या कर रहा था।
गाइस लो ये तो टायर से भी टकरा गया।
अरे भाई साहब ये क्या हो गया? मैंने सपने तो बड़े बड़े देखे थे, लेकिन यार उनमें से किसी भी सपने को पूरा नहीं कर पाया।
भाई मेरे को लग रहा है इसकी बेइज्जती हो गई।
अरे भाई साहब ये तो यार बहुत ही मुश्किल चैलेंज है, चलो सो जाते हैं। अरे नूब चल निकल यहाँ से।
अरे SHINCHAN अब तेरी बारी आ गई ना, फटाफट से तू भी रेडी हो जा और जल्दी से जा यार गाड़ी लेकर।
ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया। अरे भाई साहब ये भी क्या कर पाएगा जब मैं नहीं कर पाया। लेट्स गो गाइस, फाइनली मेरी बारी आ चुकी है। हमारे चॉप ने तो यार बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं दी, फ्रैंकलिन ने थोड़ा अच्छा परफॉर्म किया था, लेकिन मेरे जैसा परफॉर्मेंस कोई नहीं दे पाता।
अरे तू हारेगा, ज्यादा बकवास कर रहा ना। अरे भाई इसने तो सारी गाड़ियां उड़ा दी।
अरे मेरे से कोई फालतू नहीं बोलेगा। ये देखो गाइस, ये देखो, ये होता है कमाल, ऐसी ट्रक ले जाने का फायदा यही है।
अरे भाई ये क्या हो गया, इसकी ट्रक की रॉकेट बन गई क्या?
अरे भाई साहब कल जीत गया भाई, ये क्लियरली विनर है, देखना तेरे से भी ज्यादा ऊंचाई तक गया ये।
भाई ये तो यार बादलों से भी ऊपर पहुंच गया। अरे SHINCHAN तेरे को नीचे आना है कि नहीं?
अरे फ्रैंकलिन भैया अब तो मैं नहीं आऊंगा। अरे भाई साहब तेरे को पता है ना SHINCHAN की ज्यादा ऊंचाई पे पैराशूट भी काम नहीं करता है। अरे झूठ मत बोल, सब काम करता है। अरे नहीं कहीं ऐसा ना हो, सच ना हो, ये बात निकलना पड़ेगा।
अरे SHINCHAN तू कुछ ज्यादा ही ऊंचाई पर पहुंच गया भाई, इतनी ऊंचाई पर कोई भी नहीं पहुंचता।
चलो गाइस फुल स्पीड में, सुपरसोनिक स्पीड में नीचे चलेंगे।
अरे भाई तेरे को डर नहीं लग रहा? गाइस देख रहे हो भाई SHINCHAN यार बिल्कुल तेजी से नीचे आ रहा है।
अरे भाई साहब डर कैसे लगेगा, ये एक गेम के अंदर है। अरे हाँ गाइस गेम के अंदर तो यार किसी को भी डर नहीं लगता है, हम रियल लाइफ में थोड़ी ना। चलो गाइस अब फटाफट से अपना पैराशूट खोलूं या फिर थोड़ा नीचे चलते उसके बाद खोलूंगा।
अरे हाँ भाई पहले हमारे पास आ जा फिर पैराशूट खोलियो।
अरे यार आप लोग तो दिखाई नहीं दे रहे यार, चींटी जैसे दिख रहे हो छोटे छोटे। एक सेकंड, बादल तो हट गए, अब दिख रहे हो मेरे को, रोड तो दिख रही है, लेकिन मेरे को समझ नहीं आ रहा कि मेरे को पैराशूट कब खोलना चाहिए।
अरे खोल दे खोल दे भाई, ग्राउंड पर टच हो जाएगा वरना।
अरे ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया। चलो गाइस फाइनली मैंने खोल दिया। फ्रैंकलिन भैया आपको तो पता ही है लास्ट वाला जो राउंड है वो मैं क्लियरली जीत चुका हूं।
अरे हाँ मतलब आज का विनर हमारा SHINCHAN बन गया।
अरे भाई साहब बंद तो गया, लेकिन इसको कुछ प्राइस व्राइस मिलेगा कि नहीं? अरे सब मिलेगा, चाप तू नूब है क्या, देख लियो अभी मेरे को प्राइस मिलेगा।
अरे हाँ प्राइस आता ही होगा SHINCHAN, तू भी आ जा फिर तेरा इनाम देखेंगे।
ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया, चलो लेट्स गो। फाइनली नीचे पहुंच गया।
ओ भाई लैंडिंग तो जबरदस्त होगी तेरी। ओ माय गॉड, चलो अब फटाफट से SHINCHAN का प्राइस के आने का वेट करते हैं।
हाँ हाँ फ्रैंकलिन भैया उसी चीज में तो असली मजा है। अरे फ्रैंकलिन भैया सामने तो देखो मेरा प्राइस आ गया। और भाई साहब ये क्या है? अरे मेरे ख्याल से ये ग्रीन कलर की प्लेन लगती है। क्यों फ्रैंकलिन भैया प्लेन है या फिर हेलीकॉप्टर है?
अरे भाई ये तो प्लेन है क्योंकि इसके रोटर सामने की तरफ है।
हाँ बात तो सही है फ्रैंकलिन भैया, लेकिन मैंने ना कुछ कुछ प्राइजेस ऐसे भी देखे हैं जिसमें ना वो प्लेन हेलीकॉप्टर में बदल जाती है।
भाई क्या पता ये वही प्लेन हो। चलो गाइस एक बार ना इसको टेस्ट करके देखेंगे। और गाइस यहाँ पर देखो दो दो सोने की गाड़ियां। ओ भाई साहब SHINCHAN तेरे को तो बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा होगा।
फ्रैंकलिन भैया आपको और चॉप को दोनों को खुश करूं क्या?
अरे हाँ जल्दी से कर दे।
अरे ठीक है फ्रैंकलिन भैया, एक गाड़ी आपकी एक चॉप की। क्या बोल रहा है भाई साहब SHINCHAN, सही में तू मेरे को गाड़ी देगा सोने की?
ओ भाई मजा आ गया, थैंक यू SHINCHAN भाई। SHINCHAN तूने तो आज हम सबको खुश कर दिया।
हाँ फ्रैंकलिन भैया, क्योंकि देखो चैलेंज तो हम सभी लोगों ने किया था ना अच्छे से मेहनत से, इसलिए एक गाड़ी आपको दे दिया और एक चॉप रख सकता है। और भाई साहब तू तो सही में ग्रेट है SHINCHAN.
अरे हाँ भाई SHINCHAN thank you thank you guys. मेरी सोने की गाड़ी देखो गाइस, सही बात है ये तो बहुत ही ज्यादा कमाल की लग रही है।
फ्रैंकलिन भैया आप फटाफट से एक और काम करते हैं, सोने की गाड़ी की टेस्टिंग अगर हो गई हो, मेरे ख्याल से फ्रैंकलिन भैया एक काम करो, पहले ना सोने की गाड़ी में इस वाले में बैठ के टेस्टिंग करो कि ये कितनी ऊंचाई तक जाती है, उसके बाद प्लेन उड़ाएंगे।
ठीक है, ओ हाँ भाई ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है। चलो गाइस फटाफट से इस व्हीकल की भी टेस्टिंग कर ली जाए। ओ भाई मैं तो चला इस वाले रोड पे और देखते हैं गाइस इस वाली गाड़ी से हमारे कितने पॉइंट्स बन पाते हैं।
फ्रैंकलिन भैया ये मामूली गाड़ी नहीं है, सोने की गाड़ी है। और भाई साहब कल ये तो बहुत ज्यादा ऊंचाई तक चली गई।
ओ भाई एक ही बार में भाई 15 पॉइंट्स क्रॉस कर दिए मैंने। भाई गाड़ी तो जबरदस्त है।
फ्रैंकलिन भैया अब ये गाड़ी नीचे आ रही है, एक सेकंड, इसके बारे में तो हमने सोचा ही नहीं।
अरे कहीं ये गाड़ी टूट ना जाए भाई, नहीं। ओ माय गॉड भाई मजा आ गया भाई, इस गाड़ी को तो भाई एक भी खरोच नहीं आई।
अरे भाई साहब कल ये सोने की गाड़ी है और सोना मजबूत होता है। अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे ख्याल से तो यार ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट कार है, इसको कुछ भी नहीं होता। देखो यार कितनी ज्यादा रफ एंड टफ है, सोने की गाड़ी है, मस्त है।
मजा आ गया, मजा आ गया आज तो सही में गाइस, मजा ही आ गया। ये सोने की गाड़ी बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। चलो गाइस अब फटाफट से इस ग्रीन वाली प्लेन को उड़ाते हैं।
हाँ हाँ फ्रैंकलिन भैया हम दोनों ऊपर बैठ जाते हैं और आप फटाफट से इसे उड़ाओ, ठीक है?
मैं तो चला अंदर बैठने। ओ भाई इसका कॉकपिट भी बहुत ही बड़ा है यार। SHINCHAN और चॉप जल्दी से आकर बैठो भाई, इसको उड़ाएंगे, बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। चलो गाइस इसके कंट्रोल्स देख लेते हैं थोड़े।
अरे फ्रैंकलिन भैया कॉकपिट मस्त है क्या?
अरे हाँ भाई सही बात है। ओ माय गॉड मजा आ रहा है, जल्दी से आ जाओ।
अरे ठीक है ठीक है, अभी बैठते हैं ऊपर। फ्रैंकलिन भैया वी आर रेडी, फटाफट से टेक ऑफ करवा लो। अरे वाह यार एक सेकंड, यहाँ से कैसे टेक ऑफ होगा? अरे भाई साहब हेलीकॉप्टर थोड़ी है ना जो ऐसे उड़ के चले जाएंगे।
भाई रनवे भी छोटा है भाई, यहाँ से हम अपनी प्लेन को कैसे उड़ाएं?
अरे नहीं ये तो यार एक सेकंड, ये क्या हो गया?
अरे भाई इसके रोटर्स तो भाई ऊपर हो गए। ओ माय गॉड मतलब हम वर्टिकली उड़ सकते हैं।
अरे क्या बोल रहे हो फ्रैंकलिन भैया? अरे हाँ ये ये तो फ्रैंकलिन भैया हेलीकॉप्टर प्लस प्लेन दोनों ही है जो मैं बता रहा था शुरू में।
ओ भाई जबरदस्त गाइस, मजा ही आ गया आज तो सही में, बहुत ही ज्यादा मजा आ गया। हमारी प्लेन तो सही में कमाल की निकली।
फ्रैंकलिन भैया ये वर्टिकली भी टेक ऑफ कर सकती है और प्लेन की तरह तो उड़ ही सकती है। और अब सवार कल मजा आ गया यार, SHINCHAN को इतना मस्त इनाम मिलेगा मैंने नहीं सोचा था।
सही बात है गाइस, इसको तो भाई रनवे की भी जरूरत नहीं होती भाई, ये तो सीधा टेक ऑफ होती है।
हाँ फ्रैंकलिन भैया एक सेकंड एक सेकंड, अरे नहीं यार नहीं,
अरे भाई ये क्या हो गया भाई, विंड मिल्स ने तो हमें उछाल दिया।
अरे भाई सवार कल ध्यान से ध्यान से, अरे नहीं,
गाइस नहीं, अरे नहीं भाई दुनिया उल्टी क्यों दिख रही है?
अरे फ्रैंकलिन भैया क्योंकि प्लेन हमारी उल्टी है ना कि दुनिया उल्टी है।
चलो गाइस फटाफट से इसको ठीक करते हैं।
अरे भाई साहब कल जल्दी से सीधी करना।
चलो गाइस आज तो हम सभी लोग यार बाल बाल बच गए, हमारी प्लेन तो एकदम से ही पलट गई थी, पता नहीं हुआ क्या था। पर यार यहाँ पर देखो इस वाली प्लेन के ऊपर तो एक भी खरोच नहीं आई भाई, ये भी मजबूत है।
हाँ फ्रैंकलिन भैया काफी स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेन है, मैं भी डर रहा था कि कहीं ये टूट ना गई हो, लेकिन टूटी नहीं है। चलो गाइस एक काम करेंगे, हम लोग इसे सीधा कर लेंगे और उसके बाद घर लेके आराम से चलेंगे। वैसे गाइस आप लोग बताओ यार कैसी लगी आज की वीडियो, और फ्रैंकलिन भैया आप बताओ अपना एक्सपीरियंस।
भाई आज तो हमने भाई सही में कमाल ही कर दिया भाई, गाड़ी से हमने भाई उस रोड को क्या ही क्लाइंब करा।
अरे हाँ यार सही बात है यार, पंद्रह पंद्रह पॉइंट्स बनाए, तुम लोगों ने भी काफी अच्छा परफॉर्म किया, मैंने भी किया।
आज तो हमने सही में यार कमाल कर दिया, आज तो हमने सही में बहुत सारी गाड़ियों को टेस्ट कर लिया। गाइज अगर आपको भी आज वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो जाओ फटाफट से यार जाकर वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को भी यार सब्सक्राइब कर दो, फटाफट से कर दो अभी तक नहीं करा हो तो।
हाँ गाइस यार और भी कैसे कैसे videos कैसे कैसे चैलेंजेस देखने हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और गाइस एक और काम करो, फटाफट से हम लोगों को सब्सक्राइब करो Instagram एक्स और साथ ही में गाइस यार Facebook पे। और गाइस आज के लिए बस नहीं, टाटा गुड बाय।
Good bye good bye.